Amazon Pay Later एक ऐसी सर्विस है जिसे यूज़ करके आप अमेज़ॉन की वेबसाइट से कोई भी प्रोडक्ट किश्तों में या फिर वन टाइम पेमेंट करके बाय कर सकते हैं और आपको बिल का भुगतान करने के लिए 30 दिन का इंटरेस्ट फ्री पीरियड भी मिल जाता है। तो Amazon Pay Later जो है एक ऐसी सर्विस है जिसे एक बैंक के द्वारा संचालित किया जाता है। मतलब एक बैंक के द्वारा लोन की सर्विस आपको अमेज़ॉन के प्लेटफॉर्म के ऊपर प्रोवाइड की जाती है। क्या आपको ये सर्विस एक्टिवेट करनी चाहिए या नहीं? क्या ये सर्विस आपके लिए सच में फ़ायदेमंद रहती है? तो आज के इस वीडियो में हम आपको इसके फ़ायदे और नुकसान के बारे में भी बताएंगे। देखिए, अगर आपको फ़ायदे और नुकसान के बारे में अच्छे तरीके से पता होगा ना, तभी आप इस सर्विस का मज़े से इस्तेमाल कर पाएंगे। सबसे पहला फ़ायदा जो आपको होगा फ़ीस का। ना तो आपको कोई ज्वाइनिंग फ़ीस देनी है, ना तो आपको कोई कैंसिलेशन फ़ीस पे करनी है। मतलब ये सर्विस जब चाहे आप एक्टिवेट करिए, जब चाहे आप बंद कर दीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आपको कोई भी एक्स्ट्रा चार्जेस यहाँ पर नहीं देना होता है। सेकंड बेनिफिट आपको मिलता है इंस्टेंट क्रेडिट का। ये जब सर्विस आप अप्लाई करते हैं तो 60 सेकंड के अंदर अंदर आपको जो है अप्रूवल मिल जाती है। मतलब बैंक के द्वारा आपको इंस्टेंट अप्रूवल मिलती है, इंस्टेंट क्रेडिट आपकी लिमिट अप्रूव कर दी जाती है। तो ये सबसे बड़ा बेनिफिट आपको इसके ऊपर एक्टिवेट करने के बाद मिलता है। तीसरा बड़ा बेनिफिट ये है कि आपको इंटरेस्ट फ्री पीरियड मिलता है। अगर आप Amazon Pay Later का यूज़ करते हुए कोई भी शॉपिंग करते हैं तो आपको 30 दिन का इंटरेस्ट फ्री पीरियड भी मिलता है। जैसे आपको credit card के ऊपर मिलता है, पेमेंट करने के लिए 45 डेज़ मिलते हैं, तो इसमें आपको 30 दिन का आपको आराम से समय मिल जाएगा। चौथा जो बेनिफिट है इसका रीपेमेंट इन ईएमआई। देखिए, अगर आप कोई भी सामान बाय करते हैं तो आप 3 से 12 महीने तक का कोई भी एक ईएमआई के अंतर्गत प्लान चूज़ करके आप ईएमआई के ऊपर भी सामान बाय कर सकते हैं। मतलब अगर आप कहीं पे जॉब कर रहे हैं, आपको पचास हज़ार रुपये का कोई प्रोडक्ट खरीदना है और आपकी सैलरी तीस हज़ार रुपया है, तो आपकी सैलरी के ऊपर बोझ ना आए तो आप किश्तों में भी इस Pay Later को यूज़ करके भुगतान कर सकते हैं। बेनिफिट है नो कॉस्ट ईएमआई का है। अगर आप Amazon Pay Later का इस्तेमाल करते हुए कोई भी online shopping करते हैं तो सम टाइम आपको नो कॉस्ट ईएमआई की ऑप्शन भी मिलती है और आप 3 से 12 महीने तक का ईजी ईएमआई प्लान भी चूज़ कर सकते हैं। सम टाइम आपको ऑफर भी मिलता है कि आप नो कॉस्ट ईएमआई में भी उससे सामान जो है बाय कर सकते हैं। अगर आपको किस्तों के ऊपर सामान बाय करना है, मान लीजिए आपकी सैलरी जो है पचास हज़ार रुपये के आसपास है और आपको सत्तर हज़ार रुपये का कोई एक प्रोडक्ट बाय करना है, तो अगर आपकी सैलरी पे आप अपनी बोझ नहीं डालना चाहते हैं तो आप ईजी ईएमआई का इस्तेमाल करते हुए किस्तों में भी प्रोडक्ट बाय कर सकते हैं। तो ये जो है ईजी ईएमआई का ऑप्शन जो है आपको Amazon Pay Later में आसानी से मिल जाएगा। अगला जो बड़ा बेनिफिट है फोर क्लोजर चार्जेस। अगर आप ईएमआई के ऊपर कोई भी सामान बाय कर लेते हैं, एक ईएमआई अगर आप पे कर देते हैं, उसके बाद जो है सभी इंस्टॉलमेंट आप इकट्ठे पे कर दीजिए, उसके बाद आपको कोई भी एडिशनल चार्जेस नहीं लगाया जाता है। मतलब फोर क्लोजर चार्जेस नील रहेंगे, आपको नहीं लगाए जाएंगे। लास्ट में एक और बेनिफिट ऐड करना चाहूँगा जो सबसे बड़ा है।
रिफंड का। अगर आपको कोई सामान पसंद नहीं आता है और आपने Amazon Pay Later का यूज़ करते हुए सामान बाय किया है, आप उसे वापस करना चाहते हैं, तो इसमें जो है पाँच से सात दिन का समय नहीं लगेगा, इमीडिएटली आपके Amazon Pay Later में बैलेंस अपडेट हो जाएगा। तो सर्विस इनकी रिफंड के मामले में काफ़ी फास्ट है। रुको ज़रा दोस्तों, अभी आपको हम नुकसान के बारे में भी बताते हैं। तो पहला जो इसका सबसे बड़ा नुकसान है वो इंटरेस्ट रेट का है। अगर आप किस्तों के ऊपर सामान बाई करते हैं Amazon Pay Later का इस्तेमाल करते हुए तो इनका इंटरेस्ट रेट काफ़ी ज़्यादा हाई है, चौबीस परसेंट के आसपास जो है आपको चार्ज किया जाता है। तो इनका जो है इंटरेस्ट रेट अगर आप credit card से कंपेयर करोगे तो आपको हायर यहाँ पर लगाया जाएगा। दूसरा बड़ा नुकसान है लेट पेमेंट फ़ीस का। अगर आप अपनी ईएमआई ब्रेक करते हैं Amazon Pay Later का इस्तेमाल करते हुए तो उस केस में आपको लेट फ़ीस भी लगाई जाती है। कितने से लेकर कितने तक की फ़ीस एप्लीकेबल होती है मैं यहाँ पर आपको स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा हूँ, आप देख लीजिए। स्क्रीन को आप पॉज कर सकते हैं, यहाँ मज़े से पढ़ सकते हैं। तीसरा जो आपको नुकसान होने वाला है वो क्रेडिट इम्पैक्ट का है। देखिए, अगर आप इस सर्विस का इस्तेमाल करते हैं तो आपका सिबिल स्कोर हिट होता है। मतलब अगर आप अपनी ईएमआई वगैरह सही समय पर पे नहीं कर पाए तो आपका सिबिल स्कोर गिर जाएगा। तो ये सीधा इम्पैक्ट डालता है सिबिल स्कोर के ऊपर, तो ये भी आपको एक नुकसान देखने को मिल जाएगा। नंबर फोर, लिमिटेड यूज़। देखिए, Amazon Pay Later का इस्तेमाल आप उन्हीं प्रोडक्ट को खरीदने में यूज़ कर सकते हैं जिन जितनी आपकी क्रेडिट लिमिट होगी। अगर आपकी क्रेडिट लिमिट पचास हज़ार रुपये है और आपको एक लाख वाला बाई करना है, काम नहीं आएगी, मतलब इसका यूजेज जो है आपको लिमिटेड ही लगेगा। नंबर फाइव, ओवर स्पेंडिंग। अगर आप Amazon Pay Later एक्टिवेट कर लेते हैं तो आपको ओवर स्पेंड करने की आदत पड़ जाती है। जैसे जैसे अमेज़ॉन के ऊपर सेल लगती है तो आप बिना मतलब के काफ़ी सारे प्रोडक्ट ऐसे ही ऑर्डर कर देते हैं, तो इसमें आपको ओवर स्पेंडिंग की आदत पड़ जाती है। Number six, not for everyone. ये Amazon Pay Later वाली सर्विस जो है सभी लोगों के लिए नहीं है। अगर आपका सिबिल स्कोर अच्छा नहीं है तो मैं आपको बताना चाहूँगा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी मैटर करता है। दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपको Amazon Pay Later के फ़ायदे और नुकसान दोनों बता दिए हैं। अब किन लोगों को इसे एक्टिवेट करना चाहिए और किन लोगों को इसे छोड़ देना चाहिए, अब उसके बारे में आपको बता देते हैं। अगर आपके पास पहले से कोई credit card है तो आपको इसे एक्टिवेट नहीं करना चाहिए। देखिए, credit card जैसी आपको फीचर तो इसमें मिल जाती है, पर आपको ईएमआई के ऊपर सामान बहुत ज़्यादा महंगा मिलेगा। तो मैं आपको कहना चाहूँगा अगर आपके पास कोई credit card है तो आप इसे मत एक्टिवेट करिएगा। अगर आपके पास कोई भी credit card आपको नहीं मिल रहा है तो उस केस में आप ये सर्विस एक्टिवेट कर सकते हैं। अगर इस वीडियो को देखने के बाद आपकी कन्फ्यूज़न अभी भी दूर नहीं हुई है इस Pay Later को लेकर, तो मैं आपको एक अल्टरनेटिव बता देता हूँ। अगर आप किस्तों के ऊपर ही ज़्यादातर सामान बाई करना पसंद करते हैं और आप कहीं पे जॉब कर रहे हैं और आप ये सोचते हैं कि कोई ऐसा कार्ड हो जिससे आपको नो कॉस्ट ईएमआई की फैसिलिटी भी मिले, तो ऐसे में आपको बजाज ईएमआई कार्ड को ज़रूर कंसीडर करना चाहिए। देखिए, उस कार्ड के ऊपर क्या फ़ायदा मिलता है। यहाँ पर अगर आप Amazon Pay Later से एक साल की अगर ईएमआई बनवाओगे तो आपको चौबीस परसेंट के आसपास आपको चार्ज किया जाएगा। पर अगर आप बजाज ईएमआई से आप ईएमआई की बात करूँ तो तीन महीने की आपको कम से कम मिलती है और उसमें आपको दो सालों तक की नो कॉस्ट ईएमआई की फैसिलिटी मिल जाती है और दो लाख रुपए तक का आपको प्री अप्रूव्ड ऑफर देखने को मिल जाएगा। तो मेरी मानिए आपको Amazon Pay Later को छोड़कर आपको बजाज ईएमआई कार्ड की तरफ चले जाना चाहिए, क्योंकि आपको नो कॉस्ट ईएमआई की फैसिलिटी आज के समय में उसी कार्ड के ऊपर मिलती है। और आप उस कार्ड को ऑनलाइन भी इस्तेमाल कर सकते हैं और ऑफलाइन भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोनों ही केस में आपको नो कॉस्ट ईएमआई की फैसिलिटी मिलेगी। और सबसे बड़ा फ़ायदा इसका ये है कि अमेज़ोन के ऊपर भी चलेगा वो कार्ड और फ्लिपकार्ट के ऊपर भी चलेगा, तो आपकी तो चांदी ही चांदी। Amazon Pay Later को एक्टिवेट करने के बाद आप फ्लिपकार्ट पे यूज़ नहीं कर पाएंगे, तो ये सबसे बड़ा ड्रॉबैक आपको Amazon Pay Later का देखने को मिल जाएगा। इस वीडियो को देखने के बाद अगर आप ये कार्ड अप्लाई करना चाहते हैं तो जाइए हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा। अगर आपको आज का ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है तो लाइक करना, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।